आज का टॉपिक होगा, ध्यान दीजिए क्या है, basic algebra, addition of variable, subtraction of variable. पिछली कुछ क्लासों में मैंने इसको कवर करने की कोशिश किया लेकिन पूरा नहीं हुआ था। बढ़िया है सब, मस्त है, आगे चलें। कमेंट नहीं पढ़ेंगे आज, नहीं, कमेंट लास्ट में। आइए इसका जवाब दीजिए, कितने लोग बताएंगे? बहुत अच्छा, नौ में तीन जोड़ेंगे कितना होगा? बारह। सिर्फ और सिर्फ गुणांकों को जोड़ते हैं आपस में, ये नौ और तीन कितना होगा? बारह। बारह इसी में है और यक्स का यक्स ही रहेगा, इसका आंसर हो जाएगा बी वाला। आइए देखिए चर पदों के जोड़ का क्या रूल होता है, क्या कंडीशन होती है जब वेरिएबल्स जुड़ते हैं आपस में। साथियों उसके लिए कंडीशन वही एक ही होती है, कौन सी? कि दिए गए वेरिएबल्स की घातें समान होना चाहिए और चर समान होना चाहिए। मतलब पहली कंडीशन है कि चर यानी वेरिएबल्स समान होने चाहिए, यानी अगर यक्स है तो यक्स यक्स ही आपस में जुड़ेगा, वाई है तो वाई वाई ही आपस में जुड़ेगा। समझ रहे हो? जैसे आपने दैनिक जीवन में देखा होगा कि गाय से ही गाय के बच्चे पैदा होते हैं, कभी गाय से बिल्ली का बच्चा पैदा हुआ देखे हो? नॉर्मली नहीं होता है, कलयुग में कुछ भी हो जाए वो अलग बात है, ठीक है। इंसान से इंसान के बच्चे ही पैदा होते हैं, कभी इंसान के बंदर का बच्चा पैदा हुआ देखे हो? नहीं ना, क्योंकि समान कैटेगरी के हैं, समान जाति कह सकते हो। एक मानव जाति होती है, ये नहीं कि वो पंडित जी हैं, वो यादव जी हैं, वो ठाकुर जी हैं, ये नहीं, इस जाति नहीं, इस जाति की बात नहीं हो रही। हम्म, ये जाति तो इन ठेकेदारों ने बना रखा है, समझ रहे हो? मानव जाति एक ही जाति है, मानव जाति। तो मानव जाति में मानव ही पैदा होते हैं, मानव से मानव। वैसे इसमें मैंने समान चर मतलब सजातीय, सजातीय मतलब समान जाति, यानी यक्स वाले यक्स में जुड़ेंगे, वाई वाले वाई में जुड़ेंगे, जेड वाले जेड में जुड़ेंगे, यक्स वाई जुड़ करके कुछ नया नहीं बनेगा, वो आपस में नहीं जुड़ेंगे, जबरदस्ती जोड़ दो अलग बात है, ठीक है। तो ये पहली कंडीशन है। जैसे इसमें देखिए यक्स है, यक्स है, यक्स है, यक्स, सभी में देखो यक्स यक्स होगा। इसमें देखिए घातें भी समान होना चाहिए, तो हम वेरिएबल्स की बात नहीं करेंगे, वेरिएबल्स भी सब में सेम है। इसमें देखिए यक्स यक्स है, तो ये दोनों क्या है, एक समान तरीके के हैं। ये सभी क्या है, एक समान तरीके के हैं, क्योंकि इसमें क्या है, सभी वेरिएबल सेम है। लेकिन इसमें कंडीशन क्या है, ये दोनों एक कैटेगरी में आएंगे क्योंकि इनकी घातें एक जैसे हैं, और ये अलग हो जाएंगे क्योंकि ये दो दो घात वाला अलग हो जाएगा और तीन तीन सात सात वाला अलग, ठीक है। चलिए क्वेश्चन करते हैं तो वहां से पूरा क्लियर हो जाएगा। कमेंट पे हम ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे, लास्ट में कमेंट पढ़ेंगे पाँच मिनट। जिनको जो भी कहना है लास्ट में कहना, पहले पढ़ाएंगे, अब कमेंट वाला लफड़ा नहीं करना। चलो कितना आंसर आएगा सोच लीजिए, कमेंट कर दीजिए। जिनका सही है अपने मन में मान लीजिएगा कि हाँ सही है, मैं बता दूंगा सही आंसर।
सात तीन दस छः सोलह, सोलह एक्स स्क्वायर इसका सही जवाब है, सी वाला सही है। कौन सा सही है? सी वाला। आइए प्यारे बच्चों, इस तरीके के क्वेश्चन में पहले कांस्टेंट यानी जो अचर पद हैं उनको जोड़ते हैं आपस में। जैसे इसमें देखिए कांस्टेंट क्या तीन है, सात है, छः, इनको आपस में जोड़ेंगे तो तीन, सात और छः कितना आएगा? थर्टीन। हम्म, एक्स का स्क्वायर है, आप इनको बाद में लिखना, तेरह आए नहीं आएगा, सोलह आएगा, ठीक है। सात तीन दस छः सोलह ना, हो गया खत्म। अब बात ये आती है इनकी यक्स यक्स की। साथियों जुड़ने पर इन पे कोई बदलाव नहीं होता है, इनको अलग कलर कर लो। जुड़ने में इनमें कोई बदलाव नहीं होता है, ये ऐसे लिख दिए जाते हैं बस, इनमें कोई चेंज नहीं होगा, उन पे कोई फर्क नहीं पड़ता, बिल्कुल बढ़िया। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर, बात खत्म। अगला सवाल आपकी तरफ आपका इंतजार कर रहा है, उसके पहले इसका एक छोटा भाई है, उसको भी जरा मिल लीजिए, क्या कह रहा है। टू ए, ये बताओ कि अगर सात यक्स वाई स्क्वायर, इसमें अगर हम नौ वाई जोड़ें तो क्या ये जुड़ेगा? हाँ या नहीं बताओ, जुड़ेगा? हम्म, आप लोग क्लास को अधिकांश बच्चे शेयर नहीं करते हैं, ना ही लाइक कर रहे हैं, ऐसे काम नहीं चलेगा बाबू, ठीक है, आपकी भी थोड़ी जिम्मेदारी है। शाहनाज परवीन, अब्दुल सामद, रचना यादव, अरविंद, अंकित, अनिकेत, rajkumar, नैना, शिवम, प्राची, महाबोधि बेगम, भूपेश, सबका कमेंट आ रहा है, कमेंट में ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा आज। चलो, ये नहीं जुड़ेगा, नॉट पॉसिबल, ये आपस में नहीं जुड़ेगा। क्यों? क्योंकि इनकी वेरिएबल्स और उनकी पावर सम सेम नहीं, इक्वल नहीं। टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिए अगर आप फ्री क्लास चाहते हैं तो, आपको सारी क्लास का लिंक, इन्फॉर्मेशन, अपडेट सब टेलीग्राम पे मिलता है। आइए अगले सवाल का जवाब दीजिए, कितना आएगा? चलो बच्चों आ गए, बहुत अच्छा, कितने अच्छे हो तुम लोग यार। इसमें भी वही होगा, सबसे पहले जितने कांस्टेंट हैं उनको जोड़ लेंगे। पहले में क्या है, बारह है, प्लस दूसरे में क्या है थर्टीन, तीसरे में क्या है सोलह, बराबर कितना आएगा? इनको जोड़ो भाई साहब, बारह तेरह कितना हो जाएगा? पच्चीस, पच्चीस पंद्रह होता है चालीस, एक इकतालीस, कितना आएगा? Forty one. एंड यक्स का क्यूब है तो यक्स का क्यूब ये सबके साथ बराबर बिहेव करेगा, ये सब में वैसे आ जाएगा बस। यक्स का क्यूब, यक्स का क्यूब, यक्स का क्यूब, और यहाँ भी यक्स का क्यूब, जुड़ने पर कोई फर्क नहीं पड़ता, वैसे आ जाता है। बढ़िया, उम्मीद है कि सभी को समझ में आ रहा है। देखिए आज थोड़ा हार्ड है, इसे एडवांस math भी कहते हैं लोग, कुछ कुछ लोग ना, अलजेब्रा है। नॉर्मल math से थोड़ा सा इसमें दिमाग आपको एडवांस लेवल पे लगाना पड़ता है, लेकिन होता आसान है, आसान होता है, इसमें कुछ मुश्किल नहीं होता है, कुछ बड़ी बात नहीं होती है, इजी होता है। आगे चलें, सभी को समझ में आ रहा ना? किसी को कोनो दिक्कत परेशानी नहीं ना? चलिए आइए, अब इसमें हम इतनी बड़ी ओझाई नहीं करेंगे, लंबा सा डायरेक्ट आंसर लिखते हैं। नौ सात सोलह, दस छब्बीस, दो अट्ठाईस, कितना होगा? अट्ठाईस, और यक्स की घात चार, हो गया answer. So you can say C option is right. पांचवा में जवाब दीजिए, फाइव नंबर, थोड़ा सा अलग है ये, थोड़ा सा नेक्स्ट टाइप का है। देखो भैया यहाँ पे समझो आप लोग प्यार से, y है इसमें स्क्वायर में और यक्स है, तो पहले हम क्या करेंगे, यक्स वाले पद को पकड़ेंगे जो सेम है, ये ये आपस में जुड़ेंगे, ठीक है। तो अचर पद जुड़ेंगे, छह में दो कितना होगा? आठ, आठ यक्स का स्क्वायर, फिर प्लस अब y वाला जुड़ेगा, ठीक है। तो सात तीन कितना हो जाएगा? दस वाई स्क्वायर, बस। अब ये आपस में नहीं जुड़ सकते हैं, जुड़ के कुछ और नहीं बनेगा, नहीं जुड़ सकते क्योंकि ये y है ये यक्स है, सजातीय पद ही जुड़ते हैं, मैंने बताया है। सजातीय विजातीय क्या होते हैं, इसके लिए आपको क्लास नंबर 24 और 25 देखना चाहिए, पीछे की क्लास। जैसे मैंने शुरू में एग्जाम्पल बताया था कि बिल्ली से बिल्ली के बच्चे पैदा होते हैं, बिल्ली से कभी इंसान का बच्चा नहीं पैदा होता, इंसान से इंसान के बच्चे पैदा होते हैं क्योंकि समान जाति के होते हैं। समान जाति मतलब वो नहीं जाति धर्म जो चल रहा है कट्टरता फैला रहे हैं उसकी बात नहीं, समान जाति मतलब मानव जाति, एक मानव जाति एक इंसान जानवरों की जाति, ठीक है। तो वैसे ये क्या है? समान जाति के नहीं है मतलब सजातीय नहीं है, ये अलग जाति के हैं, अलग जाति के हैं, ठीक है? हर एक कैटेगरी के अलग अलग हैं, यानी यक्स वाले क्या हैं? अलग जाति के हैं, वाई वाले अलग हैं, और जेड वाले, सी वाले, बी वाले, पी, क्यू सभी अलग अलग जाति के हैं। इनको ऐसे मान के चलिए आप, छब्बीस जातियां होती हैं, है ना, चार पद में छब्बीस लेटर होते हैं, यानी वेरिएबल कितने होते हैं? छब्बीस। चार पद कितने होते हैं? छब्बीस, ठीक है। ये जुड़ सकता था कब? देखो ये ऐसा होता, ये ऐसा होता तो ये जुड़ सकता था। अब ये सजातीय है, समान जाति के हैं, यक्स यक्स हैं, तो ये अठारह यक्स स्क्वायर हो जाता, समझ रहे हो? लेकिन ये वाई है, यक्स नहीं जुड़ेगा इसलिए। और ये ऐसे होने पर भी जुड़ सकता था, ऐसा नहीं सिर्फ यक्स में ही जुड़ता। अगर ये आठ वाई स्क्वायर ऐसा होता तब भी ये जुड़ सकता था, बट दोनों अलग अलग नहीं होना चाहिए, सेम होना चाहिए। ऐसा भी जुड़ सकता था। क्लियर है बच्चा ना सभी को? क्लास को लाइक शेयर करें। तेईस सितंबर से न्यू बैच आ रहा PVRstudy ऐप में, happy new year batch, basic math बिल्कुल शून्य से शिखर तक। रजिस्टर करना ना भूलें। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे नंबर जो चल रहे हैं उन पर संपर्क करके ये बात बताएं कि हाँ मुझे बताया गया बैच आ रहा है। यहाँ जो रिकॉर्डिंग यहाँ मिस हो जाएगी, आपको नहीं मिलेगी लाइव के बाद, उसकी सारे वीडियो रिकॉर्डिंग आप raj, rajkumar Yadav sir maths इस यूट्यूब चैनल पर पा सकते हैं जाकर के। अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बाद में स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आइए इसका आंसर कौन बताएगा अब छह नंबर का? आइए इसमें देखिए यक्स वाले पद हैं और वाई वाले भी हैं, वैसे इसमें भी है, तो यक्स वाले के पहले हिसाब करते हैं। तो प्यारे बच्चों बारह में सोलह जोड़ेंगे अट्ठाईस, यक्स का स्क्वायर। भाई ऐसे तो होगा ना, बारह सोलह अट्ठाईस यक्स का स्क्वायर ना, बस यही और क्या, नो प्रॉब्लम, आगे बढ़े, ठीक है। यक्स वाला हो गया। अब वाई वाले में देखो चौदह और सत्रह कितना होगा, सात चार ग्यारह, एक एक दो एक तीन, इकतीस होगा। कितना इकतीस ना, तो इकतीस वाई स्क्वायर, बस हो गया खत्म। अब ये दोनों नहीं जुड़ेंगे आपस में, मैंने पहले बता दिया जैसे ये दोनों अलग अलग तरह के पद हैं, ये यक्स में है वाई में है, दोनों समान चर नहीं है, घातें भले समान है बट समान चर नहीं है, ठीक है, समान चर होने चाहिए।
सात नंबर में कितने लोग जवाब देंगे? चलो बताओ। सात नंबर का जवाब दीजिए। कमल शर्मा, किंग सुजीत, अरविंद, अंजलि, अभिषेक, भूपेश, और कौन है? rajkumar, राजकमल, rajkumar, पूजा कुमारी, विक्की, सबका कमेंट आ रहा है। मयंक नायक, चलो भैया आओ, बढ़े आगे। ये थोड़ा सा अलग हो गया बच्चा पार्टी। सबसे पहले तो हमें इनमें जो भिन्न है इनको जोड़ेंगे अलग। पहले समझें कि इनका योग आता कितना है, फिर बाद में कोई बात करते हैं। आओ, चार चार काहे को बार बार लिखता है यार। इनको पहले जोड़ेंगे तो नौ त्रिक सत्ताईस, चार चौक सोलह, नौ त्रिक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस। आपको जोड़ना आना चाहिए भिन्न का, मैं सिखाऊँगा नहीं इसमें क्योंकि ऑलरेडी सिखा चुका हूँ। छः सात तेरह, हाफिल एक, तिरालीस बटा छत्तीस आएगा। कितना आएगा? तिरालीस बटा छत्तीस प्लस में आएगा, याद रहे। Forty three upon thirty six plus में आएगा। इसमें देखो कहीं है, हाँ ये है, तो क्या ये आंसर हो जाएगा? नहीं। इसका मतलब ये तो नहीं है कभी भी, ये भी कभी नहीं है, ये दोनों में है क्योंकि तिरालीस बटा छत्तीस इसमें भी है, इसमें भी है, इन दोनों में एक सही है। पहली कंडीशन हो गई। पहली कंडीशन में दो ऑप्शन क्लियर क्लीन बोल्ड हो गए, दो ही बचे हैं। दूसरी कंडीशन वेरिएबल देखेंगे, यक्स का दो है, वाई का दो है, तो यक्स का दो वाई का दो, यानी आंसर में भी यक्स का पावर टू वाई का टू आना चाहिए। इसमें यक्स का टू नहीं है, यक्स का वन घात है, इसलिए ये भी क्लियर गलत, ये सही है। समझ गए ना? तो बच्चा क्या हो जाएगा भैया? तिरालीस बटा छत्तीस x square and y square, खत्म। बढ़िए आगे, घटाना देखिए। क्लास की क्वालिटी खराब हो जाती नाम बोलने से बीच में, कमेंट पढ़ने से ना, सिर्फ पढ़ाई होना चाहिए। कुछ कुछ अंतराल पे बोलें वो अलग बात है, चलता है। चलिए आइए, घटाने में सेम नियम होता है, सेम नियम वही सेम कंडीशन, चर पद बराबर होने चाहिए और घात बराबर होनी चाहिए, ठीक है। जैसे चर पद अगर इसमें आप देखेंगे यक्स वाई है, इसमें भी यक्स वाई है, घातें भी इक्वल होना चाहिए, घात इसमें पाँच है यक्स की, इसमें भी पाँच है, वाई का एक है इसमें, इसमें भी वाई का एक है, तो आपस में घट जाएँगे। अचर पद से अचर पद घटते हैं, नौ में से तीन घटेगा कितना आएगा बच्चा? छः। नौ में से तीन घटेगा कितना आएगा? छः। ये हो जाएगा छः। और ये यक्स की घात जो है वाई की घात जो है वो ऐसे लिख देंगे आंसर, बस यही होता है।
किसी को कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़े। चलिए, DELED वालों के लिए टाइम शेड्यूल है, यही टाइम शेड्यूल है। इसकी जगह पे प्रथम द्वितीय की जगह पे तृतीय और चतुर्थ सेमेस्टर भी हो सकता है। इसको नोट कर लें, अभी ये फॉलो नहीं हो रहा फिलहाल के लिए, लेकिन यही शेड्यूल चलता था पहले, यही चलेगा। ठीक है, यूट्यूब पर फ्री क्लास का टाइम। आगे चलिए, इसका आंसर कितना आएगा नाइन नंबर में, कोई बता सकता है क्या? नाइन नंबर का कोई जवाब बता सकता है क्या? हम्म, एनीवन कोई बता सकता है नाइन नंबर का जवाब? यस, बहुत अच्छा, वेरी गुड। आइए बच्चा देखते हैं भैया, ग्यारह से सात घटाएंगे आप, क्या करेंगे? ग्यारह से सात घटाएंगे तो चार आएगा, क्या आएगा? फोर। और यक्स का घात दो है, वाई का एक है, तो ये वैसे का वैसे रहेगा, जो भी है, यक्स दो वाई एक, बस खत्म। इसमें कितना आएगा जरा देखना प्यार से, पाँच बटा सात से तीन बटा सात पहले तो घटा लो कहीं, पहले तो आप ये घटा लो, आपको पता तो चल जाए। तो दो बटा सात आएगा, कितना आएगा? दो बटा सात। और ए बी सी दोनों में है तो ए बी सी लिख सकते हैं। कुछ लोग कहेंगे इसमें तो बी सी ए है, ए बी सी या बी सी ए दोनों में कोई अंतर नहीं है, क्योंकि गुणा करने पर सीरियल चेंज होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे इतना आएगा ना, वैसे अगर हम इसको ऐसे कर दें तो इसके गुणा में कोई फर्क नहीं पड़ता है। चाहे तो तीन का दो में गुणा करके चार में करें या चार का तीन में करके दो में करें, मान उतना ही आता है। गुणा में सीरियल चेंज होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। ग्यारह नंबर का जवाब कितने लोग बता लेंगे? ईमानदारी से बताना, दिल पे हाथ रख के, झूठ नहीं बोलना। चलो, न्यू बैच तेईस सितंबर से आ रहा PVRstudy ऐप में, न्यू ईयर बैच का नाम है। क्या नाम है? New year. सीमा यादव कह रही कि बच्चा बोल रहे हो, काहे को भाई? सबको नहीं बोल रहे हैं बच्चा, कुछ बच्चे वाले भी हैं यहाँ पे, सब बच्चे ही नहीं पढ़ते हैं, कुछ बच्चे लेकिन रियल में होते हैं। ठीक है, अब आप लोग मान लीजिए बच्चे वाले हैं तो कोई बात नहीं, बुरा ना माने, यहाँ पे कुछ बच्चे भी होते हैं।
कुलदीप कुमार, नंदनी यादव, राजकमल, आशीष, भूपेश बहुत अच्छा, वेरी गुड। वैसे तो बच्चा बोलना मेरी आदत है। देखो एक बड़ा ना, बड़ा गड़बड़ एक मेरे विचार मतलब मन में है, आपसे पूछना चाहता हूँ कि आजकल के टाइम में अगर किसी को बच्चा बोल दो तो चलता है, ठीक है, लेकिन अगर तुम इसका इंग्लिश उसको बेबी बोल दिए तो फिर पता नहीं क्या जहर हो जाता है। ऐसा कभी सुने हो कहीं नहीं? देखो किसी को भी ट्राई करना, अगर तुम बच्चा बोलोगे चलेगा, अगर तुमने बेबी बोल दिया तो फिर वो एक अलग वर्ड हो गया। आगे चलें, बढ़िया। इसका आंसर देखिए, पहले तो इसका हम वर्गमूल करेंगे तो छः आएगा, तो ये नए अवतार में आएगा इतना इतना। अब ये हल करेंगे आप, ठीक है, नया तरीका से हो गया। अब इसको बताओ कितना आएगा, बताइए। आंसर देखिए पूजा जी PVRstudy ऐप में उपलब्ध है, PVRstudy ऐप में उपलब्ध है। जिनको कोई इंक्वायरी चाहिए नंबर चल रहा है उन पर संपर्क करिए। छः में तीन घटाएंगे तीन आएगा। अब देखिए P का पावर तीन है, इसमें भी तीन है, Q का पाँच है, इसमें भी पाँच है, तो घातें वैसे रहेंगी, इनमें कोई चेंज नहीं होती जोड़ने घटाने में। ये गुणा में चेंज होता है, याद रखना। हो गया खत्म खत्म खत्म। आइए बारह नंबर। आज ये कुछ क्वेश्चन अधिकांश डीके सर ने लिखा है, इसीलिए मैं ना थोड़ा फुर्सत में हो गया हूँ। अब डीके सर ना मेरी जिम्मेदारी ले रहे हैं, धीरे धीरे मैं वहीं बैठा रहूँगा, डीके सर निपटा देंगे। मैं ना बुजुर्ग हो गया हूँ ना, इसलिए रिटायर हो रहा हूँ धीरे धीरे। <coughs> ठीक है, हो गया। किसी को कुछ कहना है तो बताइए। आइए देखिए, इसका आप रूट निकालेंगे 64 का तो क्या आएगा, 8 आएगा। अब ये पी क्यूब और क्यू का स्क्वायर माइनस सोलह का वर्गमूल चार आएगा, क्यू का स्क्वायर एंड पी का क्यूब। अब इनको हल कर लीजिए, बस आसान है। कितने लोग कर लेंगे बताइए? जिनको कोई प्रकार की इंक्वायरी चाहिए, कुछ भी कहना है, वो नंबर पे संपर्क करें बाबू, ठीक है, नंबर पे कांटेक्ट करें, पूछें। घटा लीजिए इनको, आठ में से चार गया चार, और ये आपका देखिए P का तीन घात है, यहाँ भी Q का दो है, भले सीरियल चेंज है, तो हम इन्हें ऐसा भी लिख सकता हूँ, इनमें कोई दिक्कत नहीं।
ध्यान दीजिए, सारी क्लास की अपडेट और अन्य प्रकार की महत्वपूर्ण सूचना के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करें। एक ही नाम है हर जगह, वो है PVRstudy, PVRstudy जबरान। और जो बच्चे टीजीटी, पीजीटी, नेट, जेआरएफ और किसी भी प्रकार की एक प्रकार से कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, टीचर्स भर्ती से संबंधित, चाहे वो यूपी बिहार कहीं का भी हो, वो दिए गए नंबर पे यहाँ पे जो दिख रहा है उस पर स्क्रीनशॉट सेंड करें इसका। ध्यान रहे इन कोर्स के प्राइसेज हैं, फ्री नहीं है। हमारे सहयोगी टीचर्स के माध्यम से, चैनल के माध्यम से आपको ये मिलेगा और पूरी टीम के द्वारा आपको लाइव और रिकॉर्डेड सेशन दोनों होंगे। इनकी फीस पच्चीस सौ से पैंतालीस सौ रुपये के बीच है पर सब्जेक्ट, ठीक है। तो छोटे बच्चे मैसेज ना करें, इसके बारे में उनके काम का चीज़ ये नहीं है। जवाब दीजिए थर्टीन में कितने लोग बता लोगे भाई? चलो थर्टीन नंबर कितने लोग बता लेंगे? आइए, ये थोड़ा सा बड़ा हो सकता है ना, हम्म, थोड़ा सा ये बड़ा हो सकता है। इनका आप हल करेंगे तो चार चौक सोलह, चार चौक सोलह आपस में कट कर लेंगे तो फाइनल में दो आएगा बस। बताऊं कैसे, देखो इधर इतना आएगा ना, इसको हल करोगे दो आएगा। क्या आएगा? कुल मिला के दो आएगा। A square and B cube minus सात सत्ता उनचास, छः छः छत्तीस, छः बटा सात A square and B cube धन छः बटा, देखो ये भी कटेगा चार से, चार नौ छत्तीस, चार चौक सोलह, नौ बटा चार, नौ बटा चार आएगा। इसका जब वर्गमूल करोगे आप तो तीन बटा दो आएगा, तीन बटा दो B cube and A square. इनको जोड़ घटा लेंगे ना, कोई दिक्कत ना किसी को ना भैया, कर लोगे ना। देखो प्लस प्लस जुड़ेगा, माइनस वाला घटेगा, तो दो में तीन बटा दो जोड़िए, ये जुड़ेगा आपस में, दो में तीन बटा दो जोड़िए, दो बटा एक कर सकते हो, तिरछा गुणा कर लो भाई, दो दूना चार, तीन एक कम तीन, दो दूना दो, सात बटा दो आएगा। कितना आएगा? सात बटा दो A square B cube minus छः बटा सात ए स्क्वायर बी क्यूब। सात बटा दो में छः बटा सात जोड़िए, ये दोनों भिन्न आपस में जोड़िए। आओ चलो इधर देखो, क्रॉस मल्टीपल करोगे प्यारे बच्चों लोग, क्या होगा? सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन प्लस टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सेवन जा फोर्टीन, इनको दोनों को ऐड करेंगे। फोर्टी नाइन में आप ट्वेल्व ऐड करोगे तो कितना आएगा जानते हो? अगर टेन ऐड कर दे तो फिफ्टी नाइन आता है, टू और ऐड कर देंगे sixty one upon one four fourteen, कितना आएगा? Sixty one upon forty nine, यही तो आया था ना? मुझे बोल रहा है कुछ नहीं, सही है, ये हो गया आंसर, खत्म खिलाड़ी। चलो भाई डन। डर गया मैं यार, उस वक्त क्लास चल रही है, उसमें कैमरे में आके घुस गया टीचर। अरे मैं ही हूँ, दूसरे जगह दिख रहा हूँ अलग। गीता वर्मा, बाबा साहब जाट ब्रांड, rajkumar, यार तुम मेरे नाम राशि हो थोड़ा थोड़ा। ये मोए मोए कौन है आ गया है? कुछ भी ट्रेंड करा देते हैं गधा। चलें आगे, क्लास नहीं ट्रेंड कराते हैं शेयर करके। कभी देखे हो कोई पढ़ाई की चीज़ ट्रेंड करे? नहीं सर, गलत बने हैं। इकसठ क्या लिखा है? इकसठ तो लिखा है, क्या गलत बने हैं? छः बटा सात की जगह सात बटा छः होगा। अच्छा ऊपर गलत लिखा, उल्टा लिखा है, ओ ठीक है। हाँ यहाँ पर इसका वर्गमूल जो है वो सात होगा, इसका छः होगा ना। कैसे उल्टा लिख दिया यार ये, दिमागवा कहाँ हमारा चलेगा रहन। सही है वैसे, तरीका सही है, सब बढ़िया है, बट यहाँ थोड़ा सा ये पद बदल गया इनका। फोर्टी नाइन का सेवन आएगा, इसका सिक्स होगा। यार सारा लफड़ा ही तो कर दिया यार, सब मेहनत करनी पड़ेगी दोबारा से। कर लेता हूँ, क्या करूँ, मजबूरी है। तो दो में जोड़िए सात बटा छः, कितना मिनट हो रहा है इसको कट भी करना पड़ेगा बाद में। साढ़े नौ ना, साढ़े नौ के लगभग कट करना पड़ेगा। चलिए ठीक है, इनको जोड़िए तो कितना हो जाएगा, छः दूना बारह। कुछ भी गलत नहीं है, देखो तरीका नहीं गलत, जो बताया सब सही है, बस यहाँ उल्टा लिख दिया था इतना सा, बाकी जो कुछ भी बताया सब सही, उसमें कुछ भी गलत नहीं था, सब वही तरीका होगा, गिनती चेंज हो जाएगी बस। तो ये उन्नीस बटा छः आएगा, कितना आएगा, उन्नीस बटे छः।
A square B cube minus ये प्लस में है, फिर कुछ कर रहा है क्या यार? एक मिनट भाई, मेरा ना कुछ डिस्टर्ब लग रहा है आज। ये प्लस है, ये प्लस है, ये जुड़ेगा और ये जुड़ेगा, वो घटेगा। तो जुड़ा तो सही ही था, फिर जुड़ने वाले में तो कुछ गड़बड़ नहीं था, केवल घटाने वाले में था, ये घटाने वाला ना। ठीक है चलो जोड़ लेता हूँ। सात बटा दो ना, दो दूना चार, तीन एकम तीन, सात बटा दो, ए स्क्वायर अब बी क्यूब, ये सही है, इसमें कोई चेंज नहीं होना था। माइनस सात बटा छः, ये घटाने वाला गड़बड़ था, ये चेंज हुआ है। सात दो से सात छः घटाइए, बढ़िया, छः सते बयालीस, चौदह, बारह घटाइए। अगर इसमें से बारह घटा लेते हम तो तीस आ जाता, लेकिन चौदह घटा रहे अट्ठाईस आएगा, अट्ठाईस बटा बारह आएगा। बोलो अट्ठाईस बटा बारह, दो फिर डिवाइड होगा चौदह बटे, और गिनती बताओ बड़ी, चार से चार फतेह अट्ठाईस, चार तीन बारह, सात, कितना आएगा? ये इतना आएगा यार। उल्टा पुल्टा हो जाता है कभी कभी, कोई गड़बड़ नहीं, तरीका सब सही था, सब मस्त था, बस थोड़ा सा उल्टा लिखा था बस इतना। पीयूष कुछ समझ में आया? कोई दिक्कत? विजय चौहान, भूपेश, चार बटा तीन, चार बटा तीन की सात बटा तीन यार। अरे भाई कुछ गड़बड़ हो रहा है, क्या हो रहा है? सही तो है, चार से काटोगे ना इसको, यहाँ देखो चार फतेह अट्ठाईस, चार तीन बारह, सात बटा तीन आएगा। ये बताओ कि इसमें से बारह चौदह घटाएँगे तो वही तो आएगा, सही है। आगे बढ़े, चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए कितना आएगा? इसको कर लेंगे, कोई दिक्कत ना इसमें। इसको जोड़ लीजिएगा, अभी बेसिक जोड़ घटाना सिखाया जा रहा है, इतना बड़ा क्वेश्चन देने की जरूरत नहीं है। गधा इतना बड़ा बड़ा लिख दिया, ये काफी लंबा खिंच जाता है ना, टाइम लग जाता है, क्योंकि ये जब कुछ प्रैक्टिस हो जाए उसके बाद ये सब सही है, करना चाहिए। तो इनको कर लीजिए, हल कर लीजिए। इनको हम दो पार्ट में जोड़ सकते हैं। इतना बड़ा बड़ा काहे को करेंगे, इसको आधा मिटाओ इसमें से।
मना कर रहा था कि अभी छोटा छोटा दो भाई, आगे कुछ क्लास चल जाए फिर बड़ा करो, ठीक है। इसका घनमूल का चिन्ह लगा, सत्ताईस का घन कितना होगा? तीन। चौसठ का घन कितना होगा? चार चौक सोलह चौका चौसठ, चार। ए बी सी, अब ये तो इसमें जुड़ेगा नहीं, इनकी घातें भी हमें चेंज करनी पड़ेंगी। अब इनको क्या करते हैं, आपस में जोड़ सकते हैं। छत्तीस ए बी जोड़ लेंगे ना, तीन बटा चार में छत्तीस जोड़िए, चार छंग चौबीस, हाफिल दो, चार तीन बारह दो चौदह, एक सौ सैतालीस बटा चार कितना, एक सौ सैतालीस बटे चार, ए बी सी। इनको भाग भी दे सकते हैं, मिश्र भिन्न में जाएगा, लेकिन अभी हम नहीं करेंगे क्योंकि अभी जरूरत नहीं है इनकी। इसको कर लेंगे पंद्रह नंबर, ये होमवर्क रहेगा, ठीक है कि बताऊं? बढ़िया है। हम्म, देखिए यहाँ पे घनमूल नहीं दिया है, स्क्वायर रूट दिया है, यहाँ पे घनमूल दिया है, ये इसे हल ही नहीं होगा। लिखा सर ने लिखा हमारे, ये सभी घन वाले ही हैं, ये स्क्वायर में चल जाएगा, ठीक है, ये भी स्क्वायर में नहीं चलेगा, ये भी स्क्वायर में नहीं चलेगा, घन में चलेगा, ठीक है, कोई दिक्कत ना किसी को, कर लेंगे आप। तो वेरिएबल समझ गए, इसको कर लीजिएगा आप लोग घर वर से। अब चलिए छोटा छोटा क्वेश्चन करिए पहले, नहीं तो मजा नहीं आएगा, बच्चे भागने लगते हैं। सभी सजातीय और विजातीय पद जान गए ना? हम्म, तो ये बताइए कि नौ यक्स पाँच वाई तीन और सात यक्स अगर इनको हम ए बी और सी लिखें तो इनमें कौन कौन पद सजातीय पद है मिला करके बताइए, कौन कौन पद सजातीय पद हैं? चलें, कोई दिक्कत ना किसी को। बहुत अच्छा बात है, कितने समझदार हो गए आप लोग। शॉर्टकट कोड से चैटिंग कर ले रहे हैं, नाम नहीं लिख रहे हैं पूरा पूरा, एक अच्छा लिख दे रहे हैं और जान रहे हैं कि मेरे लिए लिखा जा रहा है। चलो बहुत अच्छा, मैं भी जान रहा हूँ किसके लिए कौन लिख रहा है।
तो सजातीय पद की बात करें तो ए और फी, ए और फी ये दोनों सजातीय पद हैं, है ना। ए और बी नहीं है क्योंकि इसकी घात यहाँ एक्स की तीन है, वाई का दो है, यहाँ पर अलग अलग है। तो दस बजे से भी अगली क्लास है, तो मैं ये क्लास यहीं पे बंद कर दूं, ये होमवर्क है। आइए, ठीक है। <coughs> पहले सवाल का जवाब बहुत से बच्चों ने दे दिया है, कमेंट में देखूंगा मैं। इनका गुणा करेंगे साथियों तो दो एक्स का क्यूब, सॉरी दो एक्स वाई क्यूब जेड होगा। सी वाला सही है, कौन सा? सी वाला। आइए अगले का जवाब बताइए, चलिए जल्दी करिए। बहुत अच्छा, वेरी गुड, ठीक है। एक चर का जब एक चर में गुणा करें तो, हाँ? जब एक चर का एक चर में गुणा करें तो कैसे? इसमें हम आपको चार पांच टाइप का बताएंगे, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप में मैंने बांट रखा है जिससे सबको समझ में आए। आइए एक्स का एक्स में गुणा करेंगे। साथियों एक चीज जानते हो, घात वाला सिस्टम जानते हो? बताता हूं। देखिए अगर कोई भी वेरिएबल है यानी चर पद है, चर पद जानते हो, A B C D E F Z तक जितने भी लेटर हैं सभी चर या वेरिएबल कहलाते हैं, ठीक है। इन पर अगर कोई घात ना लगी हो तो उनको हमेशा एक माना जाता है। जैसे यहाँ पे यक्स दिख रहा है, अगर यहाँ पर हम इसको ऐसे कर दूं तो क्या हो गया, एक्स का स्क्वायर, दो घात हो गई ना, इस पे कोई घात नहीं दिख रही बट एक माना जाता हमेशा, ठीक है। सीखना यहां से, गुणा करने पर घातें क्या होती हैं, जुड़ जाती हैं, समान समान पद में घातें जुड़ जाती हैं, असमान पद की घातें नहीं जुड़ती हैं, ठीक है। तो इनकी एक घात इनकी एक घात जुड़ेगी बच्चों, तो ये हो जाएगा यक्स का पावर यक्स का स्क्वायर, ठीक है। सेकंड वाले का कौन बताया? हम्म, थर्ड वाले का रिसु, ममता रानी, खुशी सिंह। आ, आ, रुक के भैया, चलो देखो बहुत अच्छा, ये सेम सेम लेटर हैं, मीन्स सजातीय हैं, तो इनकी पावर जुड़ जाएगी आपस में। ये two plus seven equal A का पावर नाइन, ठीक है, बढ़िया। थोड़ा थोड़ा बढ़ाएंगे आगे स्टेप बाय स्टेप, बट अभी ऐसे देखते रहिए। इसमें भी देखिए पी का स्क्वायर है, इस पर कुछ नहीं तो वन माना जाता है, ये जुड़ जाएगा, टोटल पी का घात तीन होगा, पी का क्यूब बोलेंगे।
कोई डाउट ना किसी को, कोई दिक्कत नहीं। आइए यहाँ पर देखो प्यारे साथियों, बी और बी का ये नाइन घात कितना होगा मुझे एक बार बताओ सभी। चलो देखिए क्लास आप लोग लाइक शेयर जरूर करें, बार बार कहना ना पड़े। आओ देखो ये टू पावर एंड ये नाइन जुड़ेगा तो बी का कितना हो जाएगा, इलेवन घात, बस खत्म। आगे अभी अलग टाइप बताऊंगा, थोड़ा सब्र रखिए। जेड का स्क्वायर देखो ये माइनस में है घात, याद रखना, तो यहाँ पर प्लस का साइन लग के ये माइनस पांच रहेगा, ये भी याद रखना, ठीक है। और यहाँ देख लो कि दो और ये माइनस का पांच कितना होगा, प्लस माइनस माइनस होता है, फाइनल में माइनस तीन होगा, कितना होगा माइनस तीन, माइनस तीन आएगा। जेड का घात माइनस तीन। इसके बारे में एक चीज और समझ लीजिएगा प्यारे साथियों, समझना ये रूल होता है, इसको लिख लीजिए। ये अगर यक्स का पावर, इसको यन मान के लिख देता हूं, देखो यन का पावर अगर यक्स है, यक्स का पावर यन है और ये माइनस में है, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, समझा कि नहीं। वन अपान यक्स की पावर यन कर देंगे तो प्लस हो जाएगी घात, ऐसे भी कर सकते हैं। फिर ये नया चीज है इसमें। आगे बढ़े, कोई डाउट ना किसी को, टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिएगा प्यारे बच्चों, बिल्कुल फ्री क्लास का नोटिफिकेशन टेलीग्राम पे आपको मिलेगा, पीडीएफ वगैरह सब। दो से अधिक चर पदों का गुणा करना, टाइप नंबर सेकेंड। अभी तक आपने देखा दो पद थे, अब तीन या चार पद या पांच पद। खुशबू समझ में आ रहा है? कोई बात ना करो भाई, बात ना करो, don't talk, कोई बातचीत नहीं करेगा, नो। रिसु रायल ब्लॉक हो रहे हो तुम बेटा दस मिनट के लिए, दूसरी वाली लाइव सेशन में चले जाओ, चल रहा है चैनल पे, अगर नहीं पढ़ना वहां जाओ, उसमें बातचीत करो। इसमें देखिए अलग अलग वेरिएबल्स हैं, ध्यान देना। ये ए है, बी है, ये जेड है, सभी सजातीय पद नहीं है, इनकी कोई घात जुड़ेगी नहीं, ये एक साथ में लिख दिए जाएंगे बस ऐसे, तो ऐसे आंसर हो जाएगा बस, ठीक है।
यहाँ पे देखो प्यारे बच्चों, एक घात है, यहाँ पे पाँच है, यहाँ पे नौ है। ये सब सजातीय पद हैं, सेम है, इनकी सारी घातें जुड़ जाएँगी। पहले क्या है, दो घात, फिर एक, फिर पाँच, फिर नौ, तो कितना होगा? दो एक तीन, पाँच आठ, नौ आठ सत्रह, वाई का पावर कितना हो जाएगा? सत्रह। बस खत्म। स्टेप बाय स्टेप देखना है, जिनको सीखना है क्लास को पूरा अंत तक देखिएगा, बीच में नहीं जाइएगा, सब समझ में आएगा। नहीं आएगा बाद में हम आपका डाउट भी बताएँगे ना लास्ट में। चलो आठ नंबर का बता दो सभी। मनीषा आ रहा समझ में? लोकेंद्र आ रहा है समझ में? लोग बेटा तुमको ब्लॉक करने वाले हैं, पढ़ाई कर लो चुपचाप, तुम पढ़ नहीं रहे हो। इसमें देखिए थोड़ा अलग है, जब चर और अचर पद दोनों शामिल हैं तो पहले जितने भी वेरिएबल्स हैं वो तो ठीक हैं, जाने रहे उनके बारे में, जो कांस्टेंट है उनको वैसे लिख लेंगे आपस में गुणा करके, अगर कोई और है तो। ये अकेला है कोई और नहीं है तो इनको ऐसे लिख देंगे। इसकी एक घात, इसकी पांच घात, तो ये ऐसे हो जाएगा एक धन पांच, तो ये नौ यक्स घात कितना हो जाएगा? छह। बढ़िया, चलो आगे बढ़े नेक्स्ट। देखिए बच्चों इसमें दो चर पद हैं और दो अचर पद भी हैं। यहाँ पे देखिए एक्स क्या है, एक चर पद है, ये भी एक्स है, ये देखो चार है और पांच है, दोनों क्या है? कांस्टेंट है। तो पहले आप कांस्टेंट का गुणा कर लोगे, चार का पांच में गुणा करोगे कितना आएगा? बीस। चार का पांच में बीस। अब इनकी यक्स घात की एक और इनकी यक्स की घात सात, ये एक घात और ये सात घात जुड़ जाएंगी, तो सात एक आठ। किसी को कोई डाउट तो मुझे बता दो। नो डाउट ना भैया? छापो। मीरा गुप्ता बिल्कुल सही जवाब है। ममता रानी, अंजलि, संदीप, आइए। इसमें जितने भी वेरिएबल्स हैं उनको अलग, कांस्टेंट को अलग गुणा करेंगे। तो जितने कांस्टेंट यानी अचर पद हैं वो तीन और दो हैं, तीन माइनस में है। तो प्यारे बच्चों माइनस तीन का अगर दो में गुणा करोगे तो जानते हो माइनस छह होगा, जानते हो ना? माइनस छह। इसकी घात देखियो एक है, इसकी एक है भैया, इसकी बगल में पांच है, तो पांच एक एक सब जुड़ जाएगा घात, बस खत्म।
चलिए, एक पदीय व्यंजक, द्विपदीय व्यंजक, <coughs> इसके बारे में तो हम एक नई क्लास में बताएंगे विस्तार से, यहाँ थोड़ा शॉर्टकट में बता देते हैं, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देते हैं। एक पदीय, द्विपदीय, तीन पदीय का होता है, समझना। अगर कोई चर और अचर दोनों को आपस में गुणा किया हेलो हेलो हेलो, आ रहा है अब? हर्षित आवाज आ रही ना? हम्म, बढ़िया है, गुड, कोई दिक्कत ना किसी को? चलें, चलिए भाई आओ, चलो डन। हेलो हर्षित आवाज आ रही ना? एक बार बता दो सभी, आ रही ना आवाज? ये हमेशा की प्रॉब्लम है? अच्छा ठीक है, जिंदगी में प्रॉब्लम ना हो तो जिंदगी किस काम की है ना। <clears throat> आइए, तो ये हो गया एक पदीय व्यंजक, समझ रहे हो क्या होता है? इस तरीके के जो है एक पदीय व्यंजक है। अगर द्विपदीय व्यंजक से हम कंपेयर करें, एक चीज और देखना, जैसे अगर हमने ऐसा लिख दिया तो क्या ये एक पदीय व्यंजक है, हाँ या नहीं, पहले ये बताओ, कमेंट करो सभी फटाफट। जो मैंने नीचे लिखा वो एक पदीय व्यंजक है या नहीं, क्या कहना आपका, बोलिए। बताइए। नहीं है ना, ये नहीं है, क्यों? क्योंकि ये जुड़ के दस एक्स हो जाएगा, दस एक्स एक ही पद है, तो जोड़ना घटाना का जो कंडीशन है उसको भी आप ध्यान में रख के तो करेंगे। जैसे नौ एक्स घात पांच, यक्स घात पांच, क्या ये द्विपदीय है? गीता वर्मा, भूपेश, अंजलि, सीमा यादव।
नहीं है ना? क्यों? क्योंकि ये इसमें से सब्ट्रैक्ट होगा तो एट एक्स का पावर फाइव आएगा। आया समझ में? ये सिर्फ और सिर्फ इतने को आप लेके देखेंगे, ये एक पदीय व्यंजक। इसके बारे में विस्तार से बात करेंगे। काफी चीजें लगभग जानने वाले जान गए होंगे, एक पदीय दो पदीय ना। हाँ, लेकिन अगर कोई दो पद ऐसे हैं जो आपस में जुड़ के तीसरा नहीं बना रहे, उनमें इतनी कट्टर दुश्मनी है। जैसे इधर देखो नीचे, ये दोनों आपस में जुड़ के कोई दूसरा पद नहीं बना सकते हैं, ये भी जुड़ के कोई एक नया पद नहीं बनाएँगे, तो ये सभी दो दो पदीय व्यंजक हैं। आवाज में देखिए बदलाव हो गया ना काफी हद तक। हम्म, माइक कभी छोड़ देता है कभी पकड़ लेता है, उसका लफड़ा खत्म, मतलब समझ में नहीं आता है। चलिए छोड़िए इनको, आगे बढ़ते हैं। साथियों इस सेशन की सारी रिकॉर्डिंग आपको इस चैनल पे मिल जाएँगी, rajkumar यादव सर maths, तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए अभी। आगे बढ़े, अब हम गुणा करने वाले पद में इसमें कुछ और चीजें देखते हैं, ठीक है। क्या देखना है? कुछ और चीजें देखना है। क्या देखना है, रुको एक मिनट बताता हूँ। कुछ मिक्स टाइप के, जैसे अभी तक तो मैंने अलग अलग बता दिया, अब मिक्स वाला देखो भाई, गुणा करने वाला मैंने कुछ क्वेश्चन यहाँ पे लिख के रखा था, क्योंकि यहाँ पे आपको लिखना आसान पड़ेगा। जैसे देखो, पहला minus seven P Q square R square, इसका गुणा करना है किससे, minus thirteen P Q Q का स्क्वायर एंड are. क्या आप कर लेंगे इसका गुणा, बताइए? मल्टीपल करना है, सोचो और बताओ। चलो आओ देखते हैं, आसान है। गुणा करिए, मल्टीपल, जितने भी वेरिएबल्स हैं उनका अलग गुणा करेंगे, जितने भी कांस्टेंट हैं उनका अलग गुणा करेंगे, ठीक है, बढ़िया। आओ चलो, तो माइनस सात का बच्चों माइनस तेरह में गुणा कर लोगे तो तेरह सत्ते इक्यानबे होगा, माइनस माइनस कितना होगा, प्लस, तो प्लस नाइन्टी वन, तो ये प्लस नाइन्टी वन। अब p का गुणा करेंगे p से, तो p का यहाँ घात एक है, यहाँ तीन है, तो p का घात कितना हो जाएगा, एक धन तीन। अब q का q से गुणा करेंगे, एक का दूसरे में, सेम सेम पद में, ठीक है, दूसरे में नहीं, पड़ोसी में नहीं, नहीं। देखो q का किसमें, q में। जैसे देखिए अगर किसी फंक्शन में आपकी घरवाली भी गई है और आपके पड़ोसी की भी गई है, दोस्त की भी गई है, अपनी पे नजर रखेंगे बस, दूसरे पे नहीं।
समझना है यहाँ पे कैसे? पी का क्या है? वन घात हो गया, इधर भी पी का तीन था, हो गया। क्यू का यहाँ दो है, यहाँ कितना है? दो है। तो ये दो धन दो। ज्यादा सीरियस नहीं हो ना, देख लेना पड़ोसी को भी, कोई दिक्कत नहीं। चलो आगे। अब आर का क्या है? यहाँ दो घात है, इधर क्या है? एक घात है। अब ये पूरी कहानी बन जाएगी आपका आंसर 91, पी का 4 एंड क्यू का भी 4 एंड आर का घात 3। सभी को समझ में आया? बस यही करना था, मेन यही था। बढ़िया है। हर्षित बाबू नंबर चल रहा है ना नीचे, ये वहीं पे एडवाइस मिलेगी, क्लास में नहीं। नंबर नीचे चल रहा है, उस पर मैसेज करिए, वहीं पे आपको सारी एडवाइस मिलेगी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, सभी कमेंट करके बताओ समझ में आया? हम्म, आया तो चलो दूसरा वाला। X square Y square and Z square, इनका गुणा करना है किसमें? सत्रह एक्स वाई जेड। कितने लोग कर लेंगे? हाथ उठाओ, चलो फटाफट। अगला तीन नंबर इस टाइप का क्वेश्चन बहुत अच्छा है ना, मजेदार है, बढ़िया है, मस्त है। अब्दुल समझ में आ रहा है? विशाल पासवान, ममता रानी, अरविंद यादव, सबको आ रहा है? बढ़िया है, मस्त है। बैच पुरानी हो गई ना, मजा कम आ रही ना। हाँ, मैं भी संख्या ही देखता रहता हूँ। चलो तो सत्रह का तीन में गुणा करेंगे कितना हो जाएगा इसका, इसमें ना सत्रह तिहाई इक्यावन। अब यक्स का पावर यहाँ टू है, यहाँ वन है, तो टू और वन जुड़ जाएगा बच्चों, यक्स का पावर थ्री यानी यक्स का क्यूब। वाई तीन है, यहाँ वाई वन है, तो कितना हो जाएगा? तीन में एक जुड़ेगा कितना? चार, वाई का चार। जेड दो है, यहाँ एक है, तो जेड का पावर तीन। खत्म। धनंजय समझ में आ रहा है? हम्म, पंद्रह का सत्रह में गुणा करो बच्चों, क्या होगा? पंद्रह का सत्रह में कर लो भैया, पंद्रह सत्ते यहाँ कर लो यार, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, हासिल आया दस, पंद्रह एक कम पंद्रह दस पच्चीस, दो सौ पचपन आएगा। बता दो पहले गुणा कर के, गलत नहीं ना? यक्स का पावर वन है, यहाँ कोई यक्स नहीं है तो यक्स ही रहेगा। वाई स्क्वायर है, यहाँ वाई का पावर वन है तो वाई का तीन हो जाएगा, दो घात एक घात जुड़ जाएगी। इधर जेड अकेले है तो ऐसे रहेगा, बस खत्म।
समझ में आया सभी को? कोई दिक्कत ना किसी को? सीमा मिश्रा समझ में आ रहा है? संदीप बिंद, देखिए ये बेसिक अलजेब्रा है, इसे एडवांस math में भी शामिल किया जाता है। इसके लिए एडवांस दिमाग भी लगता है, मतलब क्रिएटिव माइंड, थिंकिंग वाला है ना, जो इमेजिन कर सके, कल्पना कर सके। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये समझ में आ गया कैसे आया, जिसको नहीं आया वो कमेंट में बता देंगे कि मुझे नहीं आया। चलिए आगे नेक्स्ट, कुछ और भी क्वेश्चन है यहाँ पे। हम्म, टाइम काफी हो रहा है लेकिन अभी है टाइम। दस बजे वाली क्लास भी लेट होगी आज। तीन चार नंबर हो गया था ना, कुछ भी नंबर लिख लीजिए, कर लीजिएगा। अच्छा माइनस प्लस वाला एक लफड़ा बता दूं मैं आपको, खत्म। देखिए इसमें बहुत लोग परेशान होते हैं। एक चीज बहुत अच्छी बात है, भाई तुम यहीं रुक जा भाई, ये गिर जाता है ना, छोड़ देता है। देखना यहाँ पे एक बड़ी अच्छी चीज है, अच्छी चीज देखो, ए, लिखूं क्या मैं, कुछ ना लिखूं। जैसे अगर माइनस पांच का गुणा हुआ प्लस सात में, सवाल ये है कि इसका आंसर माइनस में आएगा प्लस में आएगा, बताइए। लोग भूल जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं ना, मतलब कंफ्यूज हो जाते हैं। देखो अगर प्लस पांच का गुणा माइनस सात में तो क्या आएगा? चार कंडीशन बनती है बस, मैं चारों बताऊंगा, एक दो तीन एंड चार। अब माइनस का पांच और गुणा हो अगर माइनस का सात, या प्लस का पांच और गुणा हो प्लस का सात, बस ये चार कंडीशन है। इसकी जगह पर पांच सात की जगह पे कुछ भी हो सकता है, ठीक है। समझना मेन बात, पॉइंट वाली बात मैं बताना क्या चाहता हूं। इसमें कुछ हमसे जलने वाले लोग भी जुड़े हैं, ये उन्हीं का सवाल है तो उन्हीं के लिए मैं बता भी देता हूं, मुझे याद आ गया उनके कमेंट देख के, उनको बड़ी जलन है मुझसे, आगे नहीं बोलूंगा। चलो देखिए साथियों, जब दोनों चिन्ह सेम हो, चाहे वो दोनों माइनस हो या दोनों प्लस हो, तो हमेशा आंसर प्लस आएगा बस। जैसे इसमें देखो दोनों प्लस है तो आंसर प्लस में आएगा, ठीक है। ये भी माइनस है दोनों, तो क्या आएगा प्लस में, बस यही तो तुम्हें जानना था और कुछ नहीं। अगर दोनों चिन्ह एक समान है, चाहे दोनों माइनस है चाहे दोनों प्लस, तो आंसर प्लस में आएगा। अगर दोनों अलग अलग हैं तो हमेशा उत्तर माइनस में आएगा, बस बात खत्म, और कुछ नहीं करना इसमें। समझ गए ना? सभी को समझ में आया? हम्म, शौर्य सागर आया समझ में? बढ़िया, चलिए ये बढ़िया डन हुआ, आगे बढ़े। ये बहुत अच्छी चीज थी, बहुत काम की चीज थी। एक चीज और, एक चीज और बता ही रहा हूं तो इसी में लपेट के सब कुछ देख लो। इसके पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जिनको एक महीना में ganit सीखना है वो PVRstudy ऐप में Basic maths इनरोल करें। तेईस सितंबर, सॉरी तेईस दिसंबर से न्यू बैच आ रहा है, तेईस दिसंबर से न्यू बैच आ रहा है। आइए, क्या, हाँ, अगर ऐसा हो कहीं, ए रुकना है, माइनस का मान लीजिए यक्स है, यक्स तो नहीं समझ पाओगे तुम, छोड़ो, दो ले लो चलो, और माइनस का दो, तो इनका उत्तर क्या आएगा? प्लस में आएगा ना, आएगा। लेकिन अगर ये तीन बार हो भैया तब क्या होगा? इनकी संख्या कितनी तीन बार हो गई, समझना है अब मैं जो बताना चाहता हूं वो चीज समझना। इनकी संख्या कितनी हो गई? चार बार हो गई। अभी देखना मैं जो बताना चाहता हूं निकल के आएगा, बड़ा अच्छा चीज है, इसको कोई बताएगा नहीं आपको कभी। ये कितनी बार है? पांच बार है। ध्यान दीजिए, अगर कभी भी नंबर इस तरीके के माइनस माइनस में है, उनका गुणा हो रहा है, चाहे वो नंबर है चाहे वो वेरिएबल्स है यानी चरपद, अगर उनकी संख्या सम बार है, सम संख्या विषम संख्या जानते हो ना, <clears throat> जीरो दो चार छह आठ, हाँ, जिनके लास्ट में वो सम होती है। अगर संख्या सम में आएगी तो उसका आंसर हमेशा प्लस में आएगा। जैसे देखिए सम में कहाँ है, एक दो तीन चार बार है तो इसका आंसर प्लस में आएगा। ये तीन बार है तो इसका आंसर माइनस में आएगा। ये पांच बार है, इसका आंसर माइनस में आएगा। कुछ भी आए आंसर उससे नहीं मतलब, मैं आपको चिन्ह समझा रहा हूं। आंसर भी दिखा देता हूं। दो दूना चार दूना आठ, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, यानी दो का घात चार का मतलब सोलह होता है। और दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस। इसमें से कितने लोग ये चीज पहले से जानते थे वो कमेंट में हाँ लिखें, जो नहीं जानते थे वो ना लिखें, मतलब कमेंट में या नहीं ना। चलिए उतारिए, छाप लिए सभी।
समझ में आ रहा है ममता, पंकज, जूही, सभी को आ रहा है? ठीक है, तो ये चीजें समझ में आ गई। आ, क्या क्या पढ़ रहे थे पहले, इस तरीके का गुणा करना ना। तो टाइम काफी हो चुका है, अगली क्लास चल जानी चाहिए। वैसे आज दोनों लेट रहेगी तो फिर दोनों टाइम से कैसे आएंगी, आ, बीच में क्लास मिस करनी पड़ेगी ना। हम्म, पता नहीं कहाँ चले गए हमारे डी के सर, आज क्वेश्चन वेश्चन बनाए कि नहीं बनाए, थोड़ा रुकना क्योंकि वो होश हवास नहीं है, अभी लगे हैं पूजा पाठ कर रहे हैं अभी। चलिए आगे और भी बताएं। अब चलो आंसर बता लोगे ना आप लोग? हम्म, अब कर लोगे ना? चलिए एक बताइए, बताइए, प्लस सात यक्स वाई का स्क्वायर और इसमें यक्स स्क्वायर वाई, इसका गुणा करेंगे कितना आएगा? इसमें से कोई बता पाएगा? ऑप्शन दे दूं क्या? चलो बताओ। अगर इसको हम क्वेश्चन नंबर <coughs> दस मान लूं टोटल, वैसे तो काफी क्वेश्चन हुआ था, तो ऑप्शन बताओ क्या होगा? सात एक्स वाई स्क्वायर, सात एक्स तीन वाई, बताइए जवाब दीजिए, टेन ए टेन बी या टेन सी क्या आएगा? हम्म, आया समझ में? कोई डाउट ना किसी को? नहीं? <clears throat> बढ़िया। चलो देखो, इसका गुणा करेंगे तो कितना होगा? सात का इसमें कोई नंबर है नहीं, सात ही रहेगा। एक घात और ये दो घात, तीन घात हो जाएगी, इसकी दो घात, इसकी एक घात, तीन घात। सी वाला सही है। कौन सा? Option number C. तो इस तरीके से आप लोग कर लेंगे। और ये क्लास में मुझे लगता है कि गुणा आपने सीख लिया, अब भाग करना भी बिल्कुल गुणा जैसे ही होता है। चलो भाग भी बता देता हूं आज इसी में लगे हाथ। भाग करने वाले पद कुछ हमारे पास हैं, रुकना थोड़ा सा, मैं देखता हूं कहाँ गए। तो इस तरीके से आप लोग कर लेंगे। लिखिए इक्यावन भाग इनका कैसे लिखो भाई, इक्यावन।
डिवाइड बाई सत्रह यक्स वाई जेड कर लेंगे, कितना आएगा बताइए? क्वेश्चन होता तो आप बताते पहले से, मैंने तरीका बताता हूँ, जाने दो। साथियों, एक चीज समझ लो कि जैसे अगर कहीं छह और ऐसे डिवाइड बाई दो लिखा है तो इसको हम ऐसा भी लिख सकता हूँ और इसको फिर ऐसा भी लिख सकता हूँ, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। अनुपात के रूप में भी लिख सकते हो, भिन्न के रूप में भी लिख सकते हो। ये चीज जानते हो? ठीक है, जानते हो तो चलो अच्छी बात है, आगे देखो। तो इसको हम लिख सकते हैं फिफ्टी वन यक्स तीन वाई का स्क्वायर जेड नीचे सत्रह यक्स वाई जेड। फिर क्या होगा, सत्रह से भाग करोगे फिफ्टी वन में तो तीन आएगा। अब देखना भाग करने पर घातें घट जाती हैं, याद रखना, इसकी एक घात है, इसकी एक, इसकी एक, तो तीन तो आप ऐसे लिख लोगे। यक्स का पावर ऊपर तीन है बच्चों, नीचे एक है तो ये माइनस एक, वाई का पावर ऊपर दो है, नीचे एक है तो माइनस एक, जेड का पावर ऊपर कितना है, एक है, नीचे भी एक है, एक माइनस एक, ठीक है, समझ गए? तो फाइनल में कितना होगा, ये तीन यक्स का स्क्वायर बन जाएगा, वाई का घात एक, यानी वाई पे कोई घात नहीं रहेगी, जेड का घात जीरो। किसी भी वेरिएबल पर अगर जीरो घात है तो उसका मान एक होता है, यानी ये तीन एक्स स्क्वायर वाई आएगा। छाप लीजिए फटाफट, लिखिए, लिख लीजिए फटाफट, छाप लीजिए, कोई दिक्कत ना किसी को नहीं। आगे बढ़े, तीन एक्स स्क्वायर वाई ना। अगला, प्यारे बच्चों, सभी प्रकार की अपडेट के लिए PVRstudy को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, जहां पर नाम एक ही है हर जगह, PVRstudy, जिससे आपको सारी क्लास की अपडेट और कोई न्यू बैच वगैरह चले या फिर कोई प्रकार की अन्य जानकारी हो तो मिल सके, जिससे आप क्लास रेगुलर देख पाएं। और जो बच्चे पूरा फ्री क्लास चाहते हैं, PVRstudy ऐप वाली क्लास फ्री, वो फीडबैक का वीडियो बनाकर भेजें क्लास के बारे में, उनके जो भी विचार हैं अच्छे बुरे, जो भी आप कहना चाहते हो, कोई कमी कोई अच्छाई, ऐसे अपना फोन लेकर के तीस सेकंड का या पचास सेकंड का जो भी हो सके आप वीडियो बनाएं और क्लास के बारे में बताएं कि आपको कैसे लग रही क्लास, अच्छा या बुरा, जो भी कमी है जो अच्छाई है उसे जरूर बताएं, ठीक है, जिससे कि हम उसमें सुधार कर सकें और बेहतर कर सकें, ठीक है। हम्म, बढ़िया। और इसमें आप सरप्राइज भी पा सकते हैं, फ्री का कोर्स भी पा सकते हैं अगर आप वीडियो बनाते हैं तो, दोनों मिलेगा आपको, दोनों में से कोई एक जरूर मिलेगा।
और वीडियो बना के नंबर पे भेजें। चलिए आगे बढ़े। भूपेश जी आपने नहीं वीडियो बनाया ना? डिवाइड बाई चौबीस यक्स वाई तीन एंड जेड, इसका मान कितना आएगा कर लोगे? आइए पहले फर्स्ट पद को ऐसे लिख लेंगे जैसे भी लिखा है, और फिर क्या होगा, इसका एक और भी तरीका है, मैं दूसरा तरीका बता देता हूं आपकी। देखो नीचे वैसे लिख लेंगे दूसरा वाला, अब एक और तरीका बता देता हूं थोड़ा और आसान। इनका हम गुणनखंड कर लेंगे, इनको एक्सपेंड कर लेंगे, फैला लेंगे। देखो कैसे, नीचे 24 है तो हम 48 को दो गुणे चौबीस लिख लेंगे, जिससे 24 के रूप का आ जाए। ये यक्स और वाई देखिए पांच घात है तो वाई को पांच बार गुणा करेंगे, इसको जानते हो कि नहीं? लेकिन हम एक काम करते हैं, पांच बार काहे को करें, कर लेते हैं, आपको समझाना है ना। चलो पांच बार हो गया, जेड कितनी बार, एक बार, समझना। इसको और भी ज्यादा छोटा छोटा हम गुणा कर सकते हैं। 24 को ऐसे रहने देंगे, यक्स वाई को तीन बार करेंगे क्योंकि तीन घात है, एंड जेड ऐसे करते हैं। जो अभी घात घटा रहे थे उसका कारण समझना है यहाँ पे। आइए 24 से 24 आप कैंसिल कर सकते हैं, यक्स से यक्स, वाई से वाई, दूसरे वाई दूसरा वाई, तीसरे वाई तीसरा वाई, एंड जेड से जेड। देखो जो बच रहा है उनको लिखेंगे। दो बचा, नीचे कुछ नहीं बचा, सब निपट गए। देखो यहां पर वाई बचा है दो बार, यानी वाई का स्क्वायर कितना बचा, दो वाई स्क्वायर। नो डाउट किसी को? खुशबू कुमारी आया समझ में? सीमा मिश्रा, कुमकुम, सभी को आ गया? बढ़िया है ना, दिक्कत कोई? ठीक है, तो आज क्लास का टाइम मुझे लगता हो चुका है। एक लास्ट सवाल मैं दूंगा, इसका कमेंट करना आंसर में, इसका कमेंट करना लास्ट में आंसर। चलो इसका मान कमेंट करिएगा।